अजमेर पॉक्सो विशेष अदालत ने आज नाबालिग से बलात्कार मामले में अहम फैसला सुनाते हुए आरोपी पवन कुमार शर्मा को 20 साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई। साथ ही एक लाख ग्यारह हजार का आर्थिक दंड भी लगाया। मामले की जानकारी देते हुए सरकारी वकील रुपिंदर पाल सिंह ने बताया कि 27 जुलाई 2019 को क्लॉक टावर थाने में पीड़िता के पिता ने मुकदमा दर्ज कराया कि उनकी बच्ची के साथ बलात्कार हुआ है। इस मामले में पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए आरोपी की तलाश कर आशागंज निवासी पवन कुमार शर्मा को गिरफ्तार किया, उसे न्यायालय में पेश किया, जहां लगातार सुनवाई के दौरान 25 गवाह और 48 दस्तावेज पेश किए गए, जिसके आधार पर आरोपी को दोषी मानते हुए आज अजमेर पॉक्सो न्यायालय संख्या एक के न्यायाधीश ने आरोपी को 20 साल के कठोर कारावास के साथ ही एक लाख ग्यारह हजार के आर्थिक दंड से दंडित किया है।
देखिए, आज पोक्सो न्यायालय के विशेष न्यायाधीश माननीय श्री रतनलाल जी मुन द्वारा बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला सुनाया गया और नाबालिग से दुराचार और दुष्कर्म के आरोपी पवन शर्मा को 20 साल के कठोर कारावास और एक लाख ग्यारह हजार रुपये के अर्थदंड से दंडित किया गया।
कितने गवाह कितने दस्तावेज?
प्रकरण के अंदर 25 गवाह कराए गए और 48 दस्तावेज प्रदर्शित कराए गए।
कब का मामला है?
देखिए, परिवादी ने क्लॉक टावर थाने पर इस आशय की रिपोर्ट दर्ज कराई थी कि वे अपनी बच्ची को स्कूल छोड़कर आया था और बच्ची स्कूल नहीं पहुंची। बच्ची का उसकी बहन के पास फ़ोन आया कि मुझे पवन शर्मा नाम का व्यक्ति एक होटल में ले गया है और उस फ़ोन की सूचना पर उसके मदर, फादर और उसकी बहन उसको ढूंढने निकले। आना सागर चौपाटी गए, वहाँ नहीं मिली। वहाँ से फिर बच्ची का वापस फ़ोन आया कि उस पवन शर्मा ने उनको अपने घर की गली के पास किसी कोने पर छोड़ दिया है। तो वहाँ से उसके माता पिता ले गए। बच्ची ने अपने माता पिता परिवार वालों घटना के बारे में बताया और उसी दिन उसके माता पिता ने थाने पर रिपोर्ट दर्ज कराई।